ग्वाटे माला में आयोजित तिरंदाजी विश्व कप 2021 में भारते टीम ने तीन स्वन्ड पदक जीत कर अगामी उलम्पिक के लिए मजबूत दाविदारी पुक्ता कर ली है इस जीत के साथ एक बार फिर जारकिन के खिलारियों का विश्व में जलवात देखने को मिला इन खिलारियों में दिपिका कुमारी, अंकिता भक्त और कुमाली का बारी ने स्वन्ड पदक जीते हैं वहीं दिपिका के पती अतनु-दास नेवी स्वन्ड पदक जीता है बतादे कि अतनु-दास पहले भी जारकिन की तरफ से खेल चुके हैं गौाटे माला में चल रहे तिरंदाजी फाइनल में भारते महिला रिक़फ टीम ने मेकसिको को हरा कर स्वन्स पदख पर कबजा जमाया है भारते टीम ने 7 वर्षों के बाद विश्व कुप में रिक़फ टीम मुकाबले में अपना पहला स्वन्न पदख जीता है वहीं विश इस रिजर्व टीम में भी स्वण्ण पदक पर कबजा जमाया। दिपिका जार्खन के राँची से है। वही टीम की कुमालिका बारी एवं अंकिता भक जमशेदपूर से है। इसी के साथ टीम की कोच पुर्निमा मेहतो भी जार्खन से ही है। वहीं अंकिता मूरूप से में नहीं बचा है जहां इन भारते खिलारियों का जल्वा हमें देखने को मिलेगा इस जीत पर मुख्यमंत्री हेमन सोरे ने इन सब को ट्वीट कर बधाई दिया है उन्होंने लिखा है कि अद्भुत आज तीर कमान बना रहा कीरतीमान तिरंदाजी विश्वकप के रिकव मि सब्सक्राइब करें आप हमें फेस्बूक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं बने रहे लगाता.in के साथ